मजबूत करता है इसे हर साल कार्तिक मास के शुकल पक्ष के तितिया तिति को मनाया जाता है ये सुबा से शाम तक भाई को टीका करने का शुब मूरत होता है आज का दिन बेहादी खास माना जाता है जो बहने होती है अपने भाईयों को टीका करती है लंबे समय से इंतजुँदार होता है ऑज भाय दूच का त्योहार है भाय दूच का पर भाय बहन के पवित रिस्ते को और जादा मजबूत करता है इसे हर साल कार्थिक मास्त के शुकल पक्ष कितिति आतिति को मनाये जुआता है और इस दिन बहने भाई को रोली और अक्षत का टीका करती है और देखे भाई की लंबी उम्रों और अच्छे स्वास की कामना बहने करती है हर साल की तरह इस बार भी भाई दूज पर कई सुप्योग बन रही हैं तो जो भाई दूज का पर्व होता है बेहद ही खास माना जवाता है बहने अपने भाईयों की लंबी उम्र और स्वास्त के लिए टीका करती है कि कि पवित्रीष्ते को ये और जादा मजबूत करता है भाई बहन के प्यार का प्यवार को और जादा मजबूत करता है हर साल देखे से कार्थिक मास के शुकल पक्ष्टितियातिती को बना जाता है सुबह से श्याम तक जो बहने हैं वो भाई का ठीका करती है तो आज भाई दूझ का ट्योहार है जिसे बेहधी खास अंदाज में बहने मनाती है भाई दूझ का पर भाई बहन की पवित्र रिस्टो को दर्साता है और भाई दूज के पावन उपर्व पर हमारे साथ आचार मोहित शुकला जी जुड़ चुके हैं आचार जी आपका बहुत बहुत स्वागत है भारस समाचार पर कि भाई दूज का आज पर्व है जिसका बहनों को लंबे समय से इंतजार होता है तो क्यों मनाया जाता है ये भाई दूज और कितना खास है अपकी का भाई दूज दिखिए आज जो है ये भाई दूज का जो पवित्र भाई बहन के पवित्र प्रेम का अलोकिक प्रेम अध्यात्रिक प्रेम का प्रतीक है और ये जो पर्व है इसके तीछे कथा है आज की दिन जो है यमुना ने अपने भाई यम के लिए विशेश प्रकार से तब किया उनके रुखवास रखा और तब यम प्रकट हुए और उन्हों ने उनको दर्शन दिये और फिर यमुना ने उनका संबान किया उनको तिलक लगाया मिश्ठान दिया और भोजा नित्यादी कराया और जम प्रशन हुए तो उन्हों ने वर्दान दिया कि आज के दिन जो भाई बहन यमुना में कि लगाएंगे सार्थी उनको मुक्ती प्राप्त होगी और तब से ये परंपरा चली आ रही है कि बहन जो है उप्वास करती है और अपने भाई का दिलक करती है मिश्ठान किलाती है और इस वह से दीर गायू की काम ना करती है तो इस प्रकार से अब किल का जो ये पर्व है इसका सो मुरत जो है तो पहर बहुत कर दस लिनट से प्रारम हो और इसमें विशेश बात यह कि साड़े चार से छे बजे तक राहू काल रहेगा उस समय तिलक ना करें और जो कासी का पंचांग है इसके अमसार छे बच के 69 मिनट से कल जो है लगभग साथ बजे से ये तिती दुपिया तिती लग गई राज 8 बच कर 22 मिनट से तक साम को ही और इस समय राहू काल का जैसे मैंने बताया ध्यान रखकर तक तक समय तिलक बिल्कुल ना करें तो को कि वो राहू काल अशुब होता है और आज जो है सावभाग के योग बन रहा है और चंद्रमा अपनी मित्र जो उनके मित्र मंगल हैं उनकी राशी विश्चिक राशी मे तिलक करें तो बहाई का जो सभ्वाग के बढ़ जाएगा वबहाई के से बाधि की प्राप्ति के लकष्मी जय यहां हमेशा विद्धिमान यहां हमेशा है अघ célere उसको तिलक करती है ą उसके घर में मालक्ष्मी जो कि आदीपा वली का पर्व बी पूर्ण हो रहा है और आज जैसे युग में पूर्णा होती है, शुब और बंगल करने वाली उसी तरहे आज की पूर्णा होती के रूज में दीपा वली के बहा पर्व को जो है भाई दूज है जिसके रूप में जो है पूर्ण होता है तो आज की दिनमा लक्षमी जो है आशिरवाद देती है बहन को कि उसका घर श्री से हमें सधन से भड़ा रहे और भाई बहार प्रदान करता तो इस प्रकार से ये पर्व बड़ी ही तुशियों और सन्यता के साथ में भाई बहन मिलकर मना आचारी जी बहने इस दोरान भाई की आर्ति उतारती है वकाइदा जो थाल होता है उसे सजाया जाता है तो क्या जरूरी सामान उसमें रखना चाहिए क्या कुछ पूजन विधी और आज के दिन जो है चित्र गुप्त का भी पूजन प्रारम प्राता काल किया जाता है जो विध्यार्चियों के लिए वैपारियों के लिए बड़ा पल काराक है क्योंकि इसमें कलम और दवात का भी पूजन होता है तो चित्र गुप्त के लिए कहा गया हमारे सास्व वसी भ पीली जो है कपड़ा जो है चौकी पिछा लें उसको चित्रगुप्त जी का चित्र रखेंश नान इत्यादी के बाद और धूप दीप नवेद पुष्प माला इत्यादी चित्रगुप्त को चढ़ाएं और उनको पीली मिठाई का भोग लगाएं फल चढ़ाएं और फिर ज इच्छत से पूजा करें कलावा बांदें और फिर जो कागज है सफेद उसके ऊपर ओम सिरी गड़े शाय नमहा लिखिए और फिर उसके बाद जो है रोली से उसके उपर स्वास्तिक बना दीजिए और फिर नीचे लिए ओम सिरी चित्रगुप्त नमहा जारा बाद ये लि सब्सक्राइब लुब तो उसकी प्रयोग करता है तो उसक विद्या की प्राप्ति उती सिस्हें दीने लिखते हैं और परिक्षा है फ्रितिता परिशान रहतिक बच्च अबरादी में लिखा तो उसके जब लिखता है तो उसकी गती इतीवर हो जाती है और मस्तिस्वें उत्तम प्रकार के विचारुपन होती है तो ऐसा जो है करने से विद्या की प्राक्टी होती है और भगवान की त्युगुप्त जो लेखिनी की अवश्यूस में होना चाहिए बुष्प्वण होना चाहिए आर्थी का दीपक होना चाहिए दूसरे का सम्मान करते हैं और इस का नयक्तार से पूजा करने के पहले चावल से पीच कर उसे गलेव बना कर उसकी साहता से एक जोग डाली जालती है वहन उसके पाटा विछाती है और पाटा रखकर फिर भाई को इस थापित करती भाई का मुख जो है पूर उदिसा में होना चलिए और फिर उसका तिलग करती है इस कामना से उसका विवेद में एक मंत्र आया है तक चलें और इतना यह भाव यहां वेद मंत्र आलवकिक भाव आया और अगर पूरा मंत्र ना याद रहे तो के वर इतना बोल दीजिए जीवेम सरदाश अतम और इस भाव से किहे भाई तुम सव वर्ष तक जीओ और भेहन तिलक करे तो परमात्मावश उसकी कामना पूर्ण करते और आज के दिन यम ने चुकी वचन दिया हुआ है कि जो भेह यह मिट्टी करत दीजे घर के बाहर उस पर इस जो मुख्षी दीपक जला दे और दीपक जलाते हैं प्रातना करते हैं हमारे यह किसी का काल मुथि नहां हो है हमारे भाई की दीरगाई हो अब फिर सुबे के समय उस जो जल को जो है इसी पौने में घर के डाल देना चलिए इससे यम का सहाने काल पूजन होता है and इस प्रकार से पूजन अरादना करके और ये पर्व मनाया जाता है और इसका मुख्यासा यही है कि भाई की धीर गायू जैसे अभी पहले करवा चोथ पड़ा ता उसमें पत्नी पती की धीर गायू उसके करवतामना के लिए ब्रत रहती र्ख्वास करती है तो आज बहन जो है भाई के लिए और जो बिवाहित बहन है तो उसके आँ तो भाई चाहेगा और जिसका विवान नहीं हुआ है उसके लिए नियम नहीं है तो घर में ही अपने तीका करती है और भगवान से भाई के लिए प्रातना करती है और भाई अपनी बहन को पहार देता है वो पहार अपनी शद्दा से भक्ति से देना चाहिए जिससे की जो है भाई ब दिल बिदे देता है तो वित्ष न्टीन सम्मान के त्युछ कि भी एमान काक पान ला और अगर प्रेमअ चाहिए अपने बताया कि यहांदेव की आज के दिन पूजवार्चना करनी चाहिए चो मुखी दीपक दरबाजे पर जलाना चाहिए तो ये किस दिश्या में होना चाहिए क्या इसका सही विधी विधान है दिखिए जो दीपक है घर के बाहर दक्षिन दिसा यम का दीपक हमेशा दक्षिन दाहिनी तरफ जो है जलाया जाता है और इसका जो नियम है और इसके साथ में कि जैसे यह हम आपको बताना चाहेंगे कि रासियों के अनुसार जो है वो क्या-क्या वस्तुएं जो है वो भाई अपनी बहन को दे सकता है तो अगर जैसे कोई मेस रासी है कुछी मेस रासी अगर है तो वो अपनी बहन को जो है लाल तो इसको जो है सफेद रंक की वस्तू जैसे की सफेद रंक का कोई या उसमें हलका सा क्रीम कलर की वस्ति हो गई उसको जो है बहन को प्रदान करना चाहिए और मिथुन रासी वाले लोगों को जो है मोबाइल फोन हो गया म्यूजिक सिस्टम हो गया इस प्रकार गिफ्ट में देना चाहिए करक रासी वालों को चांदी के गहने जो है वो प्रदान करने चाहिए और प्रिश्ची वालों को अपनी बेहन को लाल रंग के वस्त्र प्रतान करने चाहिए बिस्जिक रासी वालों को पिढ़े रंकी कोई वस्त्र प्रदान करनी चाहिए धनु रासी वालों को जो है चुकि ब्रस्पति इसका स्वामी तो केसर की मिठाई पड़िये थी रहती केसर की मिठाई दे दें मिठाई इसकी जगह अगर चौकलेट देना चाहे तो भी दे सकते मकर रासी वालों को जो है इस सवसर पर अपनी बहन को पर्स गिफ्ट में देना चाहिए और पर्स रिप्रयास करें चमड़े करना हो कपड़े का हो तो बड़ा सुमाना जाता है और कुम रासी वालों को जो है वो मेतब का सामान अपनी बहन को देना चाहिए प्रिंगार का समान देना चाहिए और बीन रासी वालों को पीले रंग के बस्तर गिफ्ट में देना चाहिए इस प्रकार रासीयों के अनुसार भी आप उपहार प्रतान कर से आचार जी मानता है भाई को पान खिलाने से रिस्ते मजबूत होते हैं इसका क्या तात्पर है देखिए पान जो होता है इसके बड़ा महत हो पान आप बिरक्षे से अलग होने के बाद भी नॉर्मल कोई पत्ता हो तो सूख जाता बगर पान के पत्ता लंबे समय तक रहता तो यह दीर गायू का सूचक होता है कि भाई को पान खिलाना दो कारण है एक तो पान खिलाना जो बहुत शुद होता है दूसरी चीज होती ही कि दीर गायों पान के पत्ते पे रोली रखके तिलक करने से भी दीर गायू की प्राप्ती होती है इसा सास्क्रों में बताया गया है क्योंकि पान का पत्ता प्रतीक है जैसे मैंने बताया लंबी आयू का अगर उसको आचारी जी क्या इस दिन भाई या बेहन को कोई विशेस रंग के कपड़े पहने चाहिए जिसका लाब मिले दिखिए विशेस रंग जो है इसमें माना गया पीला रंग जो है वो बहुत शुर माना गया है और लान रंग जो है वो भी बहुत अच्छा माना गया है और औरेंज कलर ये सब रंगों का प्रयोग करना चाहिए काले रंगों का प्रयोग नहीं करना चाहिए काला रंग जो होता है और वो जो है उसको अवाइट करना चाहिए क्योंकि काला रंग यम दूतों का रंग होता यम का रंग होता अंदकार का प्रतीक होता है और बाखी ज अचारी जी भाईदूज का बेहद ही खास महत्व होता है लेकिन जो नौकरी पेश्वा लोग हैं जो भाईदूज नहीं मना पा रहे हैं या जिनके भाई दूसरे शहर में हैं बहन कहीं और है तो वो किस तरह से कर सकते हैं भाईदूज देखिए जिनके भाई बहुत दूर रह रहे हैं तब भी वो कोन से बात करें चोंकि तेवहार का विशेश दो महत्त होते हैं एक तो हम वैभारिक रूप में तेवहार को मनाते हैं जैसे भौतिक रूप में और एक सूप शुवर चगत है यह भावना से तो वो टेलिपोन से ब करना चाहते हैं और तुम हमारे इस प्रिवहार को सुविकार करो भाई भी अपनी बहन को सुविकार करें और जो भी वहीं से ऑनलाइन माध्यन से यह जैसे भी गिफ्ट उपहार देओ बहन तिलक जो है तुजास्थान पर भगवान स्री के चल्णों में विश्णू जी के लगा दे पिलक करें अपने भाई को वहीं भाव करें जैसे कि भगवान शीव को जब हम पुष्ट चढ़ाते तो भगवान शीव कैलास बैठे हम चढ़ा रहें शीवलिंग पर प्रतिमा पर बगर हमारा भावना जो है भगवान शीव के प्ति रहती तो कैलास पर बिरादम भगवान शीव की चरणों में सूख रूप में परणित होकर वो पुष्ट पहुंच जाता है वैसे हमारा भाव है जब देखेगा कि देखो बहन हमारी इतना इसले हमें कर रही हम पास में नहीं है फिर भी हमको तिलक लगा रही है तो जो भावनात्मत पक्ष है वो बजू लगे कर देते तो ऐसा जो है यह वावनात्मत जो रूप है भाई बहन का प्रेम है वो बढ़ भी बढ़ जाएगा और वियापका पूरी तरीके से वह पूरा हो जाएगा और इसका फल भी पूरा प्राफ आचारी जी अभी आपने बताया कि आज की दिन यमना जी की आर्ट करनी चाहिए तो आर्टी का क्या महत्व है कितना लाब मिलता है इसका दिखे यह मुना जी में भाई बहन दोनों दुपकी लगाते हैं और माता जो है यह मुना की जो है पूजा अर्चना और ध्यान करना और इसका जो विशेस महत दिखी यम ने यह वर्दान दिया कि आज क मुक्ष का मतलब होता है जीवन मृत्त्यू के चक्र से छूट कर कि जो भगवान के स्री चर्णों में पहुंच जाए उसी को मुक्ष कहते हैं जीवन मृत्त्यू के बंधन से मुक्त हो जाए इतना बड़ा वर्दान जो है यम ने अपनी बहन को दे दिया और इससे बड़ा मृत्य प्रकार भाई के बहन के चलती है और हमारा भाई यमारे साथ है लाए कि ढर अशारे मन्तर बता देदे़ी कि कौन से मंत्र का जाप करें आज के दिन दिखिए आज की दिन जब भाई को तिलक करें तो सबसे बहत्पूर्ण जो मंत्र है वो है ओम तक शक्षुर देवहितम पुरस्ता चुक्रमुजरत पश्ये में सरदासतम जीवे में सरदासतम शुरुवाम सरदासतम प्रब्रवाम सरदासतम दीनाशाम सरदासतम भूयस सरदा तुम मैं देखने सुनने चलने फिड़ने की सव शक्तियां सव वर्स्तक रहें तुम किसी की दीन हीन भी ना हो और सव वर्स्तक तुम हमेशा दाता बने रहो तुमारा धन हमेशा बढ़ता रहा ऐसा इस मंत्र का भाव है और अगर पूरा मंत्र नहीं आद है तो जीवेम पालों के जवाब देने के लिए बहुत बहुत धनेवाद के फल्ट का तुम का तो तेल है टो उसके एक बचके दस मिनट पर व्चूरु ओगा 2 घंटा रहेगा दो घंटा-12 मिनट तक शोतम सो पर देखा तो यह शोतुमूरत आपको बटारए स्मुनर करें इस दौरान तेका ना करें बहि Neder भायों कि आर्टी उतार कर तिलक करें थाली में आद्यों सिंधूर भी अब यह सिंदूर रखकर देखिए आप तिलक करें में भाई कलावा दूदादी रखें भायों के मात्य पर तिलक लगा कर मुँ मीठा कर आए तो किस तरह से आपको तिलक करना है वो हम आपको बता रही है फिलाल अभी के लिए इतना ही बने रहे है भारत समाचार के साथ अब देख रहे हैं भारत का सर्वश्रीष्ट न्यूज चैनल भारत समाचार गोल्डी मसाले के सौग राम के स्पेशल पैक्स में फ्रेश ने